मैं इस वक्त गुंते गुंते उस अस्थान पर पहुँशني हूं जहाँ पर बाला जी बाजी को नाना चाहिव का तोप रका भून वा है तो दोस्तो बहर देख सकते हैं यह तो पर खखा हुआ है जिसे आप लग देख सकते हैं जों जब पर माराठों की बीच यूद हुआ था तो इसी तोपों से यूद्को नाना शाहिब और बाबा और बाला जी बाजी राव ने यूद लड़ा था तो कुछ इश्तर का यह और एक दूसरा तुप यहां पर एक दूसरा तुप यहां पर रखा हुआ है इसमें गोले बर बर करके अंगरे जो यानिकी भारत में वह लोग पर, दाग दिया करते थे और यहां का कुछ इस्ता रखा है यह तुप है और यहां पे देखेंगे दोस्तों यानि कि यह है तलवार और ढाला है यानि कि बनाए गया है दरवाजे पर और यहां पे देखेंगे एक घोड़े पर एक राजा विराजमान है जो कि बाराज पेशवाजी है और यहां पे इनका घोड़े के साथ बहुत खुशूरा तस्वी यानि कि मूर्तिया बनवाए गया है और यहां पर देखेंगे यह है श्रिमन्त थोरवे बाजिरा पेशवे प्रथम जयन्म 16 अगश्त 17 अभी सताब्दी में मृत्ति 16 अप्रेल 17 सचालिस भी में वथयाच्या स्मरडात मानिये डाक्टे सचिकांत खरवारे गरवारे और कुछ दूरी पर से इसे दिखाने का प्रियास करता हूं यह बाजिरावा का यहां इस टेचू है उनका यह घोड़ा है और भगवा कलर का यह जंडा आप लोग देख सकते हैं पत्थर से निर्मित दिवारों को देख सकते हैं और पिछे देख सकते हैं कि बहुत ही बड़ी खुबसूरत मंदिर है वहाँ भी आप सभी को दिखाएंगे इससे पहले कि बाजिराव पे स्वा को देख सकते हैं यहाँ पे यानि कि जो कोई लोग आते हैं तो यहाँ पे तस्वीर वगरा जरूर लेना पसंद करते हैं और यहां पर जो पिलर है इसके उपर देख सकते हैं यूद दिख्यदवरान का यह तस्बीर इस पर दिखाया गया है और उपर देख सकते हैं बाजिराव पेशवा का यह प्रतिमा है यानि कि उनका फोटो है और तमाम यूद दिख्यदवरान जो लडाईया हुई थी उन्हे यहां पर दर्शाया गया है और यहां पर देखेंगे दोस्तों बाजी राव बाजी राव पेशवा वह नाना सहाइब का या जो किला है उसे आप लोग देख रहे हैं और इस किले पर से उनके जो सेना थी वह यहां पर तैना थ्वा करते थे यानि कि जो नीचे से पहाड पर यानि कि किले पर जो मुगलिया सा सकते वह उपर आते थे तो उपर से ही नाना सहाइब और उनके सेना जो कि तोप से गोलों से दाग दिया करते थे और यह वह राश्ता है जो कि नीचे से उपर आता है इसे आप लोग देख पा रहे हैं दोस् बनाया गया था, देश्ट मेरे बगल पीछे में देखने के लिए मिल रहा है, जिसे आप लोग देख रहे हैं दोस्तों, तो आईए हम लोग इसके उपर प्रेश करते हैं, और कुछ इतिहास उगरा उपर हैं, उसे भी दिखाने का प्रयास करते हैं, यह जो दिवार देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर सेना तयनात हुआ करते थे, यहाँ पर इस गली में सेना तयार हुआ करते थे, और यहाँ से जो कि उनके सेना जो लेट करके, नीचे निगरानी क्या करते थे, कि केले में कोई इंट्री नहीं कर रहा है, उसके लिए यहाँ पर देख सकते हैं, शेना मुझूद रहते थे, और मोटी-मोटी दिवारें देख सकते हैं, यहां पर 17 सताबदी में इस केले का निर्मार करवा गया था, और यहां भी देखेंगे आप लोग, यहां भी यानि कि यहां से भी निग्रानी क्या करते थे लोग, और पूरानी पारों को देख सकते हैं, जो कि केले का लौरी इटो से निर्मित दिवारे हैं, और यहां पे देखेंगे दोस्तों, नाना साइब, और बाजी राव पेशवा के जो सेना थे, वह लोग यहां पे रा करते थे, और यहां पे सेनाओ का रहने के लिए, यहां वास्था ने यानि किया जो उपर का रेलिंग वाला इस्था है उस पे से सेना तैनात रहती थी और देख सके कुछ फतली इटी है इसी इनी इटों से इन केलों को बनवाय गया था और बाद में इसे मंदिर को निर्माड करवाय गया है यानि कि केलों को तोड़ करके इस मंदिर का निर्माड करवाय गया है और यहां का चारों तरफ का नजारा में आप सबी को दिखाने का प्यास कर रहा हूं इन दिवारों को देख सकते हैं दोस्तों यह वही दिवारे हैं जो की 17 सतावदी में बनवाए गए थे जिसे नाना सहाब ने बनवाया था और बाजी राव पेशवा ने बनवाया था और यहीं से जो की उनके सेना थे यहीं से अलोकन क्या करते थे कि मतलब जो दुस्मन थे मोगलिया सासक वह कहीं मराथों पर हमला तो नहीं कर रहे हैं उसके लिए यहां से नाना सहाब का जो सेना थे वो यहीं से निगरान क्या करते थे तो दोस्तो यहां पे घुमने के बाद कफी अच्छा लग रहा है अब अगर आप आप लोगों कि इसके ले पर आपकजरू घुमय इसके ले को तो करके देख सकते हैं यहां पर मंदिर बनवा दिया गया है यह नाना साहब और बाजीर आपए सवे कहिया है इतियास है जिसे मैंने अब सबी को दिखाया और इस के लिए पर जो मंदिर बना हुआ, दोस्तों देख सकते हैं, काफी खुबशूरत यह मंदिर बना हुआ है, इसके निकासे देख सकते हैं, काफी भव्यता दिखने के लिए मिल रहा है, और मंदिर में एंट्री करते वक्त, मैं आप सभी को दिखा रहा हूँ, कि यहां मा काली जी का, यह मंदिर है, काफी खुबशूरत मंदिर हैं, दोस्तों देख सकते हैं, और यहां पर विश्राम करने के लिए हैं, बहुत ही मोटी मोटी दिवारों से निर्मित इन दिवारों को बनाया गया है, सुर्खे चुने पत्थर, सरीर में तो दिवारों को देखने के बाद ऐसा लग रहा है, यहां पत्थर से इन दिवारों और मंदिरों को बनाया गया था, और सामने देख सकते हैं, एक गनेह जी का मंदिर है, मैं आप सभी को हुआ अश्थान दिखाने का प्रियास करूंगा दोस्तों, यहां से मराठों के सेना और नाना साहब और बाजीराब पेशवा जो की इस केले का ध्यान रखा करते थे, मुगल के सांसनों से, और मुगल थे, वो लोगों को देखने के लिए यहीं से, जो की नाना साहब की सेना तरना तुगा कटती थी, चारा तरह करना जारा पहले आप लोग देखेंगे दोस्तों, और यहां देख सकते हैं कि इतनी बड़ी-बड़ी पत्खर से, जिनने कीलों को बनाए गया था, यह सिन देख सकते हैं आप लोग, यह लोग राजस्थानी हैं, राजस्थान से भी लाउन करते हैं, इस पहाल पर देख सकते हैं, इस कीले में यही वह दिवारे हैं, जेने नाना साहब ने बनवाया था, और भाजीरा पेश्वे ने बनवाया था, देख सकते हैं, और पीछे से इस कीले का पीव देख सकते हैं, आप लोग दोस्तों, इस कीले का यह पीछे का हिस्चा है, जो क किला बना हुआ है और इन दिवारों को देख सकते हैं कि यहां से देख सकते हैं दोस्तों यह नाना साहब का किला दिख बहुत ही बड़ी दिख रही है और पहाड पे यह किला बना हुआ था जिसे तोड़ करके मंदिर बना दिया गया है अंदर जब भी आप लोग गुमने के लिए यह मुख्य राष्टा हुआ करता था यानि कि इनी राष्टों से इस केले में आया करते थे लोग और आज पास का यह नजा रहा है इसे आप लोग देख रहे हैं और यह इन दिवारों को देखेंगे यह पत्था से इस तरह से भरा के आई से देखेंगे और दोस्तों केले में घुमने के लिए यानि कि अंदर आने के लिए इसका रशेरोड बनवाय गया है और यह आप जो की दिवारों के अवसेश पड़े हुए हैं यानि कि केले के अवसेश देखने के लिए मिल रहा है जो यह पत्थर देख रहे हैं इनी पत्थरों से इस केले को बनवाय गया था यानि कि नाना साहब बाजरा पेशवा की जो सेना थी यानि कि उनके जो लोग थी इतने बड़े-बड़े चटान कैसे उठा करके पहाड पर लाया करते थे काफी मेहनत और कसकत से इस कीले को बनवाय गया होगा और केले के दिवारों पर देख सकते हैं बाद में कटेली तारों से इसन दिवारों को सुरच्छा किया गया है यानि कि केले को सुरच्छा दिया गया है और इसके नीचे का नजरा देख सकते हैं कोच इस तरह का भीव देखने के लिए मिल रहा है नाना शाहब ने बहुत मेनत का सकत किया होगा इस केले को बनवाने के लिए यह देख सकते हैं इतनी उचाई पर यहां केला दिख रहा है और इसके दिवारें अप लोग देख सकते हैं आप सभी को दिखाने का प्रयास कर रहा हूं सत्रहई सतावदी में नाना शाहब का जन्म हुआ था और सत्रहई सत्रहई सो चालिस इसभी में उनका मिरती हुआ काफी यूद दिलडने के बाद इसके लिए को बचा गया था लेकिन मुगरिया साहब कई लाख के संख्या में आते थे और मराथों की संख्या कुछ हजारों में रा करती थी नाना शाहब और बाजिराव पेशवा ने काफी हिम्मत के साथ यह दिलड़ा और 1740 में नाना साहब का मिरती हुआ तो इस केले पर गुबने के बाद काफी आनंद आ गया दुश्टों कुछ दूरी पर से आकरके इन दिवारों को देख सकते हैं काफी उजाई पर इस केले को बनवाया गया था और किले के दुसरे हिस्से में जाने के लिए या राष्टा है, यानि कि यह एक और राष्टा है किले में प्रेश्ट करने के लिए, यानि कि यहां से भी अंदर प्रेश्ट किया जा सकता था, यानि कि किले के अंदर इस जंगल में से किले में प्रेश्ट करने के लिए यहां स से प्रवेश्च किया जाता था और केले के दिवारे के उसे से यहाँ विखर चुके हैं यानि कि खंडार में तब दिल हो चुका है और यहां से केले इस केले का नजारा देखने के लिए मिल रहा है तो दोस्तों फाइनली इस वीडियो को मैं यहीं पर समाप्त कर रहा हूं काफी वीडियो लंबा हो चुका है अगर पसंद आया हो तो शेयर जरू करिएगा यह नाना सहाइब और बाजीरा पेसिवे का यह अखिला था जेकि 17 सताब्दी में नाना जी ने इस किले को बनवाया अगर वीडियो पसंद आया तो लागिरू करेगा में यूट्यू चनल सभी जे विक्टोरिया यहिंद यह भारत